ओके, हेलो चैटर्स, माइ नेम इस रोइट एंड यूर वाचिंग रेसल चैटर्स वहाँ पर हम लोगों ने देखा कि कैसे रोप्स के बीच में डैनल बैन का जो लैग हो फस जाता है और गाइस यह काफी स्कैरी सिचेशन थी क्योंकि वहाँ पर अगर कुछ भी मामला इधर दर होता तो इंजिरी के चांसे भी थे बट किसी तरही के से दुबारासे चीज़ें उन्होंने करी हो और गोच ने यह भी देखा कि इसके चलते रोवन को दुबारास सपने फिनिशर लगाना पड़ा है क्योंकि वह फिनिशर लगाने के बात तो वहाँ पर वो पिन करनी पाते लेकिन उनको दुबार से अपने फिनिशर लगाना पड़ा एक और स्कैरी टाइप का बॉस्टा भी से हम लोग बॉस्ट नहीं कह सकते लेकिन ये ज़रू कह सकते हैं कि अगर थोड़ी बहुत मामला इधर दर होता तो पंगे हो सकते थे अली के साथ मैच चल रहा था अली वर्सिस नाकामुरा की बीच और जब बहार की तरफ अली डाइव लगाते हैं तो वो सीधा अपने हैड के बल पर लैंड होते हैं हाला कि नाकामुरा को तो उन्हेंने श्ट्राइक कराई लेकिन जिस सरीके से वो जमेन पर गिरे ऐसा लगा कि अली के साथ कुछ प्रबलम हो सकते हैं अगर बंदा इतना इसकेет हो सकता है लेकिन हाँ अगर मामला थोड़ा बहुत भी 19-20 का इधर होता तो अली को उससे काफी problem भी उठानी पड़ सकती थी और guys इस तरीके से हम लोगों ने WWE में काफ़ सारी injuries भी देखी हैं तो ये तो थे scary watch लेकिन दो funny watches भी थे एक था काबू की warriors versus fire and desire की match में जब हम लोगों ने देखा कि काईरी सेन वो magazine जो लेकि आती है Mandy Rose को लात माने कोशिश करती है तो पहली लात में लगता नहीं है और उनको दुबारा से वो चीज़ करनी पड़ी और सेम चीज स्मैकड़न लाइफ के ending मोंड में हमें देखनी को मिली जब Shane McMahon को माइक में बोलना होता है Kevin Newman's and Shane McMahon के साथ आपके दिमाग में सवाल होगा कि भाई यहां पर कौन जीतेगा कौन हारेगा क्या Kevin Newman's की चुटी होने वाली है या फिर Shane McMahon की चुटी होने वाली है तो गाईज यहां पर expectation यह है कि Kevin Newman's कहीं पर भी नहीं जाने वाले और गाईज इस मैच में हमें Shane McMahon हारते वे दिखाये देंगे वो ना सिर्फ इस मैच को हारेंगे बलकि वो WWE से भी चले जाएंगे और टेलेविजिन पर जो उनका authority वाला figure है वो पूरी तरीके से गाईब हो जाएगा और इसके पीचे reason यही है जिसमें आपको बता है कि WWE का जब SmackDown Fox पर जा रहा है तो वो sports like product इससे दिखाना चाहते हैं तो फिर ऐसी चीजों की ज़रुत है नहीं और गाईज जो Shane McMahon का role है और गाईज यह जोड़ी है Roman Reigns से तो Roman Reigns ने एक dark match में wrestle किया और यह बहुती अलग जगा पर match हुआ था मतलब SmackDown Live के खत्म होने के बाद जब 205 Live का time शुरू हो जाता है जब 205 Live शुरू हो जानी चाहिए थी उस समय Roman Reigns ने एक dark match में wrestle किया और गाईज यह जो match था हूँ वहाँ बैठी audience के लिए था और उस समय टेलिविजन पर अगर 205 Live दिखाने है तो वहाँ पर बैक्स्टेज या फिर प्रोमो वागरा वाले segment थे जो कि ring में ही करने पड़ते हैं सिर्फ वो वीडियो package के थुरू होते हैं तो इसलिए डबल डबली ने रोमन रेंज को भीच में फिल कर दिया बहुत ही अलगसा टाइम था SmackDown Live के खत्म होने के बार 205 Live के शुरू होने से पहले जब 205 Live शुरू हो जानी चाहिती है और इसी के चलते जो SmackDown Live के खत्म होने के बार 205 Live शुरू हो जाती है इस बार डबल डबली नेटवर्क पर कुछ ऐसा नहीं था अभी गैस मेरे बार में पूरी डिटेल इंफोमेशन नहीं है कि रोमन रेंज का मैच किसके साथ था या फिर क्या कुछ था लेकिन यह छोड़ी से अपडेट है जितनी है अगर इसके बार में आपको बता चलता है तो वो भी आपको हमायर चैनल पर जरूर मिल जाएगा सबसे बड़ी स्टोरी की बात करते है और गैस यह जूड़ी है दर रॉक से रॉक के बार में सबी लोग के कुश्चन है कि गैस क्या इस बार रॉक आ सकते है क्या इस बार काफी सालों के बाद डरॉक आएंगे डरॉक आएंगे डरॉक टेलिविजन की उपर तो गैस मैं आपको यह बता दू कि काफी सारी ऐसी डीटेल्स आई है फॉक्स और स्मैक डॉन लाइफ की डील वाली जहाँ पर गैस आपको मैं थोड़े सा खुश करने वाली बात यह बता दू कि पॉसिबल ही हो सकता है कि जब स्मैक डॉन लाइफ हम लोग देख रहे होंगे फॉक्स नेट पर जब वो चला जाएगा मतलब हमारे यहां तो जहां आता है वहीं पर आएगा अच्छा हो जाएगा और हमारे तो भाई मज़े आ जाएंगे तो गाई आप लोग एक पॉरी तरीके से आउट नहीं कर सकते हैं कि क्या रॉक नहीं आएगे इस मैंग्डॉन लाइफ की एपिसोड में चांस यहां पर बन रहा है और गाईस मैं आपको पहले ही बता चुका ह कि अगर रॉक किसी एपिसोड के लिए आएंगे तो शायर ही हमें कोई ऐसा स्पॉइलर मिलेगा जिससे हम लोग कह सकते हैं कि भाई अब रॉक का आना कंफर्म है क्योंकि डबल डबली इस चीज को रखना चाहते हैं काफी ज़ता सीक्रेट और इससे पहले कि आप लोग इस व